दोस्तों, आपके favourite YouTube channel Vansh Medical Classes में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आईसीएमआर एनआईआरटी के अंदर Lab Technician और X-ray Technician के लिए वैकेंसी निकली है। तो दोस्तों, इनमें क्या क्वालिफिकेशन रहने वाला है, फॉर्म डेट क्या रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, सभी के बारे में दोस्तों अपन बात करेंगे। वीडियो तो पूरा देखना हो, चैनल पर नए हो तो चैनल तो Subscribe कर लेना। दोस्तों, ये जो वैकेंसी है वो दोस्तों टेम्प्रेरी बेसिस पर रहने वाली है, परमानेंट ये वैकेंसी नहीं है। तो यहाँ पर अपन बात करेंगे बेसिकली दोस्तों Lab Technician और X-ray Technician Vacancy के बारे में। तो दोस्तों दोस्तों यहाँ पर पोस्ट नेम दे रखा है project technical support second laboratory technician. जो नेम ऑफ द प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर दे रखा है। साथ में जो आपकी पोस्टिंग है वो दोस्तों उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर के अंदर कहीं पर भी आपकी पोस्टिंग दे सकते हैं। टोटल आपके यहाँ पर पाँच पोस्ट आपकी रहने वाली है। दो पोस्ट जनरल के अंदर है, एक पोस्ट ओबीसी में, एक पोस्ट एससी के अंदर है, एक पोस्ट यहाँ पर एसटी में रहने वाली है। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें दोस्तों, जो ट्वेल्थ है वो साइंस में पास होनी चाहिए। दोस्तों यदि आपने डीएमएलटी कर रखी है और आपके पास में पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। डीएमएलटी आपने कर रखी है, पाँच साल का आपके पास में एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों जो आपकी नेचर ऑफ ड्यूटीज़ है, जो आपको क्या क्या करना है वो यहाँ पर दे रखा है, आपका क्या काम यहाँ पर आपको करना है उसके बारे में। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं जो एज लिमिट है वो दोस्तों तीस ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सैलरी के बारे में बात कर लें दोस्तों, बीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली, प्लस आपको एच आर ए भी यहाँ पर दिया जाएगा। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो दोस्तों ये तो आपका रिटन एग्जाम हो सकता है, फिर आप इंटरव्यू आपका हो सकता है, जो कि दोस्तों आपको ईमेल के माध्यम से बता दिया जाएगा। बाहर के अंदर जो भी एलिजिबल स्टूडेंट होंगे उनके पास में ईमेल आ जाएगा और जिस दिन आपका इंटरव्यू हो उस दिन आपके जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो साथ में आपको लेके जाने हैं। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर अपनी X-ray Technician के लिए रहने वाली है। पोस्ट नेम दे रखा है प्रोजेक्ट टेक्निकल सपोर्ट सेकंड और जो नेम ऑफ द प्रोजेक्ट है वो यहाँ पर दे रखा है। इसके अंदर अपन बात कर लेते हैं दोस्तों जो आपकी पोस्टिंग है वो दोस्तों उत्तरा उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर कहीं पर भी आपकी पोस्टिंग यहाँ पर दे सकते हैं। टोटल यहाँ पर तीन पोस्ट आपकी रहने वाली है, तीनों पोस्ट यहाँ आपकी यहाँ पर जनरल में रहने वाली है। इसके अंदर क्वालिफिकेशन के बारे में अपन बात कर लेते हैं तो दोस्तों जो ट्वेल्थ है वो साइंस में पास होनी चाहिए। दोस्तों यदि आपने रेडियोलॉजी या फिर रेडियोग्राफी या इमेजिंग टेक्नोलॉजी के अंदर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ में दोस्तों पाँच साल का आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए। जिन साथियों ने डीआरटी कर रखी है और आपके पास में पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों अपन बात कर लेते हैं जो भी आपकी ड्यूटीज़ है उसके बारे में यहाँ पर बता दिया है।
यह काम आपको यहाँ पर करना है। जो एज लिमिट है वो दोस्तों तीस ईयर से ज़्यादा आपकी एज नहीं होनी चाहिए। इसके बाद में अपन सैलरी के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों जो आपकी सैलरी है वह बीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली, प्लस दोस्तों आपको एच आर ए भी यहाँ पर दिया जाएगा। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो दोस्तों या तो रिटन एग्जाम हो सकता है आपका, फिर इंटरव्यू हो सकता है, जो कि आपको ईमेल के माध्यम से बता दिया जाएगा। जो भी एलिजिबल स्टूडेंट होंगे उनके पास में ईमेल आ जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर अपनी हेल्थ असिस्टेंट, मतलब जो Lab Technician वाले स्टूडेंट है उनके लिए वैकेंसी रहने वाली है। पोस्ट नेम दे रखा है प्रोजेक्ट टेक्निकल सपोर्ट फर्स्ट। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं दोस्तों, ये प्रोजेक्ट नेम यहाँ पर दे रखा है। पोस्टिंग के बारे में बात कर लेते हैं, आपकी पोस्टिंग है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, कहीं पर भी आपको दे सकते हैं। नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में बात कर लेते हैं, तेरह पोस्ट आपके यहाँ पर रहने वाली है, सात पोस्ट जनरल के अंदर है, तीन पोस्ट ओबीसी के अंदर है, तीन पोस्ट एससी के अंदर रहने वाली है। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें दोस्तों, जो दसवीं है वो पास होनी चाहिए। एंड दोस्तों यदि आपने डी एम एल टी कर रखी है और आपके पास में दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। डी एम एल टी आपने करके दो साल का आपके पास में एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों ये आपकी ड्यूटीज़ यहाँ पर रहने वाली, ये काम आपको यहाँ पर करना है। एज लिमिट के बारे में बात कर लें दोस्तों, आपकी एज है वो अट्ठाईस ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सैलरी के बारे में बात कर लें दोस्तों, अठारह हज़ार रुपये पर मंथ आप सैलरी रहने वाला, प्लस दोस्तों आपको एच आर ए भी यहाँ पर दिया जाएगा। इसके बाद में सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में अपन बात कर लेते हैं दोस्तों, जो सिलेक्शन प्रोसेस है वह दोस्तों रिटन टेस्ट या फिर आपका इंटरव्यू हो सकता है, जो कि जो एलिजिबल स्टूडेंट होंगे उनके पास में ईमेल आ जाएगा। तो जिस दिन आपका इंटरव्यू या फिर जो रिटन टेस्ट हो उस दिन आपको जो भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो साथ में आपको लेके जाने हैं। इसके बाद में दोस्तों अपन बात कर लेते हैं जो फॉर्म के लास्ट डेट है उसके बारे में। दोस्तों जो फॉर्म की लास्ट डेट है वह दोस्तों उनतीस जनवरी रहने वाली है। उनतीस जनवरी शाम चार बजे तक आपकी जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो रहने वाली है। तो जो भी साथी फॉर्म अप्लाई करना चाहता है वो दोस्तों उनतीस जनवरी और शाम चार बजे तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म आपको दोस्तों इस ईमेल पर भेजना है। जो ईमेल है इस ईमेल पर आपको जो फॉर्म है वो भेजना है। तो अपन बात कर लेते हैं दोस्तों, जो फॉर्म है वो मैं थोड़ी देर में आपको बता देता हूँ। तो फॉर्म है आपको भर देना है। साथ में दोस्तों जो भी आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन समझ जो भी मार्कशीट है, जैसे दसवीं की मार्कशीट है, बारहवीं मार्कशीट है, डिप्लोमा डिग्री की मार्कशीट है, एक्सपीरियंस है, उन सभी की फोटो कॉपी करवा लेनी है और उन पर आपको अपने साइन कर देने हैं। साथ में दोस्तों जो जाति प्रमाण पत्र है उसकी फोटो कॉपी साथ में आपको अटैच करनी है और आधार कार्ड है उसकी फोटो कॉपी भी और जो पासपोर्ट साइज आपकी फोटो है फोटो है वो भी साथ में आपको अटैच करनी है। इन सभी को क्या करना है दोस्तों, जो एप्लीकेशन फॉर्म है और जो भी ये डॉक्यूमेंट मैंने बताए हैं इनको आपको ए PDF के अंदर जमा लेना है। सभी ये सभी जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, जो भी आपके जो मैंने फोटो कॉपी बताई है और जो एप्लीकेशन फॉर्म है सभी को आपको एक सिंगल PDF के अंदर तो बना लेना है और जो ये जो ईमेल है इस ईमेल पर आपको सेंड कर देना है। और उनतीस जनवरी फॉर्म की लास्ट डेट रहने वाली है चार बजे तक, शाम चार बजे आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। कोई नहीं दोस्तों, यहाँ पर ओनली दस मिनट का काम है आपका, तो आप आराम से यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। जो ईमेल है इस ईमेल पर आपको फॉर्म अप्लाई करना है, तो ध्यान रखना दोस्तों, आज फॉर्म की लास्ट डेट रहने वाली है, तो जो भी साथी फॉर्म अप्लाई करना चाहता है वो दोस्तों चार बजे से पहले पहले फॉर्म अप्लाई कर देना है। इसके बाद में दोस्तों एक और वैकेंसी यहाँ पर I C M R N I R T के अंदर आई है, उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। तो दोस्तों एक और वैकेंसी आई है, उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। यहाँ पर भी Lab Technician के लिए वैकेंसी है और ये जो वैकेंसी है, जो आपकी पोस्टिंग है वो गुजरात में रहने वाली है। तो यहाँ पर अपन सबसे पहले बात कर लेते हैं Lab Technician के बारे में। तो दोस्तों पोस्ट नेम यहाँ पर दे रखा है project technical support second laboratory technician. जो आपकी पोस्टिंग है वो दोस्तों गुजरात में रहने वाली है। टोटल यहाँ पर एक पोस्ट आपकी रहने वाली है, जो पोस्ट है वो एस टी में रहने वाली है। क्वालिफिकेशन के बारे में अपन बात कर लें दोस्तों, जो ट्वेल्थ है वो साइंस में पास होनी चाहिए दोस्तों। यदि आपने डी एम एल टी कर रखी है और आपके पास में पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों नेचर ऑफ ड्यूटीज़ के बारे में आपको यहाँ पर बता रखा है। एज लिमिट के बारे में बात कर लेते हैं तो आपकी एज लिमिट है वो दोस्तों, जो आपकी एज है वो तीस ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। सैलरी के बारे में बात कर लें दोस्तों, बीस हज़ार रुपये पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है, प्लस दोस्तों आपको यहाँ पर एच आर ए भी दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो आपका जो रिटर्न एग्जाम है, जो इंटरव्यू है वो दोस्तों इकतीस जनवरी को यहाँ पर रहने वाला है। यहाँ पर रिटर्न एग्जाम और इंटरव्यू डेट यहाँ पर बता दी है। तो इकतीस जनवरी को आपका जो भी रिटर्न एग्जाम या फिर इंटरव्यू रहने वाला है, तो जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो दोस्तों साथ में आपको लाने हैं। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं नेक्स्ट वैकेंसी। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वैकेंसी भी Lab Technician के लिए रहने वाली है। पोस्ट नेम दे रखा है project technical support first health assistant, ये प्रोजेक्ट नेम दे रखा है यहाँ पे। जो आपकी पोस्टिंग है गुजरात में कहीं पर भी आपको दे सकते हैं। टोटल यहाँ पर पांच पोस्ट आपकी रहने वाली है, दो पोस्ट जनरल में, एक पोस्ट ओबीसी के अंदर, एक पोस्ट एससी के अंदर, एक पोस्ट यहाँ पर एसटी में रहने वाली है। क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें दोस्तों, दसवीं है वो पास कर रखी है आपने, और यदि आपने डी एम एल टी कर रखी है और आपके पास में दो साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में अपन बात कर लें दोस्तों नेचर ऑफ ड्यूटीज़ के बारे में यहाँ पर बता रखा है। आपकी जो एज है वह दोस्तों अट्ठाईस ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जो आपकी सैलरी है वो अठारह हज़ार रुपये पर मंथ रहने वाली है, प्लस एच आर ए भी आपको दिया जाएगा। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं जो आपका रिटर्न एग्जाम है या जो इंटरव्यू है वो दोस्तों इकतीस जनवरी को रहने वाला है। इधर इक्कीस जनवरी को आपका इंटरव्यू रहने वाला है, तो सभी को बेस्ट ऑफ लक। इसके बाद में अपन बात कर लेते हैं जो फॉर्म की लास्ट डेट है उसके बारे में।
दोस्तों जो फॉर्म की लास्ट डेट है वो दोस्तों उनतीस जनवरी रहने वाली है शाम चार बजे। जो भी साथी फॉर्म अप्लाई करना चाहता है वो दोस्तों उनतीस जनवरी से तो फॉर्म अप्लाई करना है, मतलब आज आपको फॉर्म अप्लाई कर देना है शाम चार बजे से पहले पहले। और जो फॉर्म है दोस्तों इस ईमेल पर आपको सेंड करना है। वही जो मैंने पहले बताया था, जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है उन सभी की फ़ोटोकॉपी आपको साथ में उन पर साइन करके उनकी PDF बना लेनी है। जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी भी आपको PDF बना लेनी है। ये वापस से बोल रहा हूँ दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म मैं थोड़ी देर में आपको बता देता हूँ। एप्लीकेशन फॉर्म को आपको डाउनलोड करके उनका प्रिंट निकला लेना है, उसके बाद में उसको भर देना है। उसके बाद में दोस्तों जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, दसवीं की मार्कशीट है, बारहवीं की मार्कशीट है, डिप्लोमा डिग्री की मार्कशीट है, वर्क एक्सपीरियंस है, इन सभी की फोटोकॉपी आपको करवा लेनी है, इन पर आपको अपने साइन कर देने हैं। साथ में दोस्तों जो आपकी कास्ट सर्टिफिकेट है, जो जाति प्रमाण पत्र है, उसकी फोटोकॉपी आपको करवा लेनी है। तो आधार कार्ड है उसकी फोटोकॉपी भी आपको करवा लेनी है, उन पर आपको अपने साइन कर देने हैं। साथ में दोस्तों जो कलर पासपोर्ट साइज फोटो है वो भी आपको PDF के अंदर अटैच करनी है, मतलब उस, उसको PDF के अंदर आपको शामिल करनी है। तो जो एप्लीकेशन फॉर्म है, जो भी आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, वो सभी के सभी PDF के अंदर आ जाने चाहिए और उस PDF को आपको इस ईमेल पर सेंड कर देना है आज चार बजे से पहले पहले। जो भी साथी फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं दोस्तों आज चार बजे से पहले पहले फॉर्म अप्लाई कर देना है। क्योंकि दोस्तों फॉर्म की जो लास्ट डेट है आज रहने वाली है शाम चार बजे। तो जो भी साथी फॉर्म अप्लाई करना चाहता है वो दोस्तों शाम चार बजे से पहले पहले फॉर्म अप्लाई कर देना है। इसके बाद में दोस्तों जो जिस दिन आपका इंटरव्यू हो उस दिन आपको जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है साथ में आपको लेके जाने हैं। इसके बाद में दोस्तों अपन बात कर लेते हैं जो फॉर्म का फॉर्मेट है वो क्या रहने वाला है उसके बारे में। तो दोस्तों दोनों जो मैंने वैकेंसी बताई है, दोनों एडवर्टाइजमेंट बताए हैं, उन में जो भी वैकेंसी है सभी का जो भी एप्लीकेशन फॉर्म का जो फॉर्मेट है ना वो दोनों यही रहने वाला है। दोनों एडवर्टाइजमेंट में जो वैकेंसी है वो दोनों का फॉर्मेट यही रहने वाला है। तो इसको आपका प्रिंट निकाल लेना है। जो डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए हैं उन डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी साथ में आपको अटैच कर देनी है। एप्लीकेशन फॉर्म और जो डॉक्यूमेंट मैंने बताए हैं उनको आपको ए PDF के अंदर, सिंगल PDF के अंदर आपको जमा करके जो मैंने बताई है उनकी PDF बना लेनी है और उस PDF को जो ईमेल आईडी बताई इस ईमेल आईडी पर आपको भेज देना है। फिर भी यदि दोस्तों आपको पूछना होगा आप नीचे कमेंट कर सकते हो। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई वैकेंसी के साथ। Thank you दोस्तों।